मेरे चनल का नेम है मिनाक्षी जांगना, आज मैं फिर से एक रिव्यू वीडियो लेके आई हूँ, और ये रिव्यू होने जा रहा है, इसमें जो है यूनिकॉर्ण स्केड कोम्बो है, मैंने अपने बच्चों के लिए ही ओर किया था, और ये मैंने ओर किया है, इसमें 6 यूनिकॉर्ण पैंसिल, पैंन और 3 एरिजर थे यूनिकॉर्ण के, जो मैंने ओर किये थे, और आज मेरे को ये रसीव हो गया है, तो ये आप सभी के सामने ही मैं अन्बोक्स कर रहे हूं, द लेते हैं, जो पैकिंग है, प्रोडेक्ट की काफी अच्छी है, देख लें आप, बहुत अच्छे से पैक करकी, बेजा है कोरियर, यहां से भी मिलो कट करना होगा थोड़ा सा, पैकिंग के वन स्टार हम दे सकते हैं, चलिए, देखते हैं हम, यह देखिए, बोक्स ओपन हो बया है, और देखने में ही कितने अच्छी है, मेरे बच्चों को काफी पसंद है, यह यूनियोकों से पैन हो, पैंसल और चलिए, अब हम निकाल के देखते हैं, प्रोडेक्ट क यह देखिए, अंदर कुछ इस तरह से आपको पनी में पैकिंग मिलेगी, मैं ओपन कर लेती हूँ, सबसे पहले मैं काउंट कर लेती हूँ, कि क्वांटिटी, जितने दी हुई है, हो है या नहीं, इरेजर में भी इसी में होगा, वन इरेजर ऐसी, यह निकल गया, ओकी, तो यह बार में देखेंगे, सबसे पहले हम जो ग्लिटर की जो पैन है, ग्लिटर पैन है, उनको देख लेते हैं, यह शिक्स पैन थे, और यह जो मैटिरियल है, वो प्लास्टिक का है, मेड इन इंडिया है, और यह देखें, यूनिकोर्ण, काफी पास्टे मैं आपको दिखा रहा हूँ, काफी क्यूट क्यूट यूनिकोर्ण है, और कलर भी काफी अच्छी है, कलर कम्बिनेशन, काफी अच्छा है, तो देखें, सिक्स, हमारे पास पैन निकली हैं, ग्लिटर्स की, ओके, चला के अभी देखेंगे, अभी फिर अब देख लेते हैं, पैनसिल, ओके, सिक्स, यह देखें, पैनसिल, काफी क्यूट है, मिरको भी काफी अच्छी लग रहे हैं, बच्चे ने जब पसंद किया था, तब मिरको लग रहा था, पता ने, प्रोडेक्ट कैसे निकलेगा, और, काफी अच्छा हैं, बिल्कूल, बच्चे हैपी होने वाले हैं, उनिकोंड्स की आइस देखें, क्लोज, उनिकोंड्स, जैसे, कितने प्यारे, क्यूट हैं, और, पैंसिल, ये देखें, और, इनके, तो, ओल्मोस्ट, शिक्स पैंसिल, काफी अच्छी हैं, अब, त्री, इरेजर थी, देखें, इरेजर को, इस तरह, यूनिकोंड्स, काफी प्यारे हैं, देखें, इरेजर हैं, इस तरह से, पैकिंग की होई है, तो, पैकिंग, बहुत रेजर देखिए तो काफी क्यूट है यह बी इस प्रोडेक्ट बिल्कुल और यह रेजर में भी इसमें सी निकला हुआ है और यह टूटा हुआ तो नहीं है देखिए इसके पार्ट्स है तो देखते हैं यह पार्ट्स कैसी है यहां का अपर साइट लग रहा है यह यहां पर ऐसी मैं लगा लूँगी और यह इसकी टेल यह ट्रांस्पोर्ट में निकल जाते हैं देखिए तो यह इसकी पैकिंग निकल गई होगी तो कितना क्यूच है ओके तो अभी हमने अन्बोक्स करके देख लिया हमारे अब हम इनको यूज करके देखते हैं चलिए वनवाई बनम सबको यूज करके देखेंगे कहीं चलने में इन में लिकत नहीं है तो सबसे पहले बहुत ही प्यारे हैं मैं काविक को सुंखुद ही इनको देखके तो बच्चे तो हैपी हो नहीं वाले हैं दुबारस में बता दू इनके जो मैट्रियल है वह प्लास्टिक का है मेड इन इंडिया है शिक्स यूनिकोर्स की पैन पैंसिल और इरेजर का ये पैक था और इसका जो प्राइज है वह है 354 मतलब 354 दोख चली अब यहां से ओपन होगा कहां से ओपन होगा ऐ डोंट नूर देख लेते हैं मिरीको लग तो यहां से ओपन होआ नहीं यहां से तो उपन नहीं हो रहा ए तो इसको इंड्रास से बंद कर देती हू आओ तो ओके यह जो यूनिकोर्स नो चलिए मैं यहां भी देख लिए यहां भी ओपन नहीं हो रहा है यहां से पैन नहीं है यहां भी ज्वाइंट है तो यहां पर देखिए यह जो है यहां से हम ओपन करके देखते हैं यह पैन है और पैन की निप देखिए इस पर भी प्लास्टिक लगा हुआ है ओके हमने निकाल लिया इसको और अब हम इसको चला के देखते हैं ओ वाव काफी अच्छी नीव है ओके यह दो चला गया इसको हम दुबारा से ऐसी ही क्लोज कर देते हैं सेफटी के साथ और वन वाइवन करके मैं सभी इनको चला के देख लूँ कहीं कुछ देखिए ओपन कहां से हो रहा है यहां से बिलकुल एंड पॉइंट से और सभी क्यों देखिए अच्छे से कैप लगी हुई है यह भी चला हुआ है चल रहा है जली जली से देख लेती हूं काफी वीडियो लोंग हो जाएगी ओकी यह भी चल रहा है और सबको देखिए जितने भी पैन है इनकी निपको अच्छे से कवर किया हुआ है प्लास्टिक से ओकी यह भी चलती हुई कंडिशन में है जली से मैं आपको दिखा रहते हूं ओकी यह भी चल रहा है अब आते है पैंसिल के बारी तो पैंसिल का जो ओपनिंग पॉइंट है यहां से लग रहा है मेरे को यास तो पैंसिल देखिए तो यहां से यह निब हमारा ब्लैंट हो जाता है पैंसिल का तो हम निकालके यहां पे दुबारा नया निब ले लेंगे और यह इसका है कैप काफी अच्छा है न क्यूट आइज क्लोज क्यों युनिकॉर्ण सो रहा है स्लेपिंग मोड बें ओके तो पैंसिल भी हमारी सभी अच्छी है क्योंकि पैंसिल को हम चिला के देखने के नेड नहीं है तो दुबारा से मैं आपको दिखा दूं बिलकुल जैसा आपको श यह है हमारा इरेजर तो सभी को हम निकाल के देख लेते हैं एक बार तो पैस्ट करना पड़ेगा और यह विस्टा निकल रही है थोड़ा इसको में भी मैं को लग रहा है इसको पेस्ट करना पड़ेगा और यह विस्टा ठीक है तो यह देखिए रही कितने क्यूट क्यूट रहें फिर इसकी टेल निकल गई तो फैविक क्विक से में भी मैं रुको इसको पेस्ट करना पड़ेगा आप खुद देखिए कितने प्यारे हैं सारे ही यूणिकॉर्ण्स काफी पसंद आए है मेरे को वो और्मॉस्ट मैंहीं कहूंगी ये प्रॉडेक्ट काफी काफी पसंद आया मेरे को आपी के सामने मैंने अन्बॉक्स किया है मीशो का ये इसका इसको लगान graph ना, तो प्रॉडेक्ट का नेम ये अन रज़ाइतना ओ मिशो किया है तो काफी काफी cute unicorns है और जो भी product है चलने की condition में ही मिले है S&E की product खराब मिले है और देखने में काफी beautiful है six pen और six pencil और three हमारे जो eraser है हाँ ठीक है इनमे जो parts है वो बार-बार निकल रहे है इसके eraser के यह थोड़ी है बाकि मैं इसको paste कर लोगे बट इसका जो price है मैंने बताए है आपको three five four तो इस price में काफी reasonable मिले को लगा और क्योंकि घर बैठे आपको मिल रहा है आपके देखी कितने अच्छी है सारी unicorns तो I hope आपको भी यह product काफी अच्छा लगेगा अगर आप यह चाहते हैं कि आप अपने मिर्ची के लिए purchase करें तो इसका code मैं आपको description करके जिरूर बताईएगा कि आपको यह product कैसा लगा यह video कैसी लगी वीडियो पसंद आए तो like कीजिएगा चैनल को subscribe करना मत भूलेगा क्योंकि next एक order किया हुआ है मैंने वोच रिस्ट वोच है जो मैंने अपने बच्चे के लिए ही मंगवाई है तो जब भी वो deliver हो जाएगी उसका भी मैं वीडियो लेके आऊंगी तो मिलते हैं next वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई झाल